गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। आज के vocabulary लर्निंग सेशन में आप सभी का स्वागत है और आशा करता हूं कि आप सभी ठीक ठाक होंगे। तो आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। हमने कुछ पंक्तियां लिया है द हिंदू न्यूज़पेपर से, उसमें आए कुछ इंपॉर्टेंट शब्दों को सीखेंगे आज। Regulation of official digital currency bill 2021, which is yet to be officially approved by the cabinet, seeks to create a facilitative framework. यहाँ पर शब्द का यूज हुआ है फैसिलिटेटिव फ्रेमवर्क। तो इसका अर्थ होता है, फैसिलिटेटिव का अर्थ होता है सुविधाजनक ढांचा, for creation of official digital currency to be issued by the Reserve Bank of India. Reserve Bank द्वारा जारी किए जाने वाले डिजिटल करेंसी के लिए एक सुविधाजनक ढांचा का निर्माण करना है। इसका अर्थ फैसिलिटेटिव फ्रेमवर्क आप लोग समझ गए। फैसिलिटेटिव एडजेक्टिव है कठिनाई या बाधा से मुक्त होना, और फ्रेमवर्क नाउन है किसी वस्तु या बुनियादी ढांचा जिसके वस्तु को एक शक्ल और मजबूती मिलती है। तो दोनों ही शब्दों का अर्थ समझ गए और संयुक्त रूप से दोनों का क्या अर्थ होता है। निर्णय के आधारभूत सिद्धांत, सैद्धांतिक आधार और रूपरेखा भी इसका दूसरे अर्थ में निकलता है। तो फैसिलिटेटिव और फ्रेमवर्क का अर्थ समझ गए। तो आगे दूसरा शब्द और दूसरी पंक्तियां देखते हैं। However it allows for certain exception. Exception का अर्थ क्या होता है? एक्सेप्शन का अर्थ होता है अपवाद। To promote the underlying. Underlying माने एडजेक्टिव है, महत्वपूर्ण परंतु गुप्त अंतर्निहित। इसका अर्थ हुआ यहाँ पे technology of crypto currency and its usage according to stated purport. इसको पूरा मिला यानी कथित उद्देश्य। परपट वर्ब और नाउन दोनों के रूप में यूज होता है और इसका अभिप्राय या उद्देश्य अर्थ होता है। और स्टेटेड परपट मतलब कथित उद्देश्य of bill in Lok Sabha bulletin and the tentative. अगला है टेंटेटिव होता है अस्थायी, एडजेक्टिव है जिसका अर्थ है अस्थायी। Tentative date, tentative exam date निकाला जाता है जो कि मैं निश्चित ना हो, अस्थायी निकाल दिया जाता है कि ये डेट है, तो बोलते हैं अस्थायी। टेंटेटिव अस्थायी। लिस्ट ऑफ गवर्नमेंट लेजिस्लेटिव, विधि निर्माण और संबंधित और विधायी, लेजिस्लेटिव होता है एडजेक्टिव है, बिजनेस फॉर राज्यसभा। तो इसमें इन पंक्तियों में आए इंपॉर्टेंट सब सीखे। एक्सेप्शन अपवाद, अंडरलाइंग महत्वपूर्ण परंतु गुप्त अंतर्निहित, परपट अभिप्राय उद्देश्य, टेंटेटिव और अस्थायी, लेजिस्लेटिव विधि निर्माण से संबंधित विधायी। इन पंक्तियों में आए शब्दों को सीखे तो आगे बढ़ते हैं।
आगे है the finance ministry has been tight lipped. Tight lipped इसमें एक शब्द आया है, एडजेक्टिव है, अनिच्छुक, चुप रहने वाला, चुप्पा, चुप्पी साध रखी है, मतलब कि the finance ministry has been tight lipped, चुप्पी साध रखी है, ऑन the bill, bill पर चुप्पी साध रखी है, which had been रेडाइड, तैयार किया गया था, रेडाइड रेडी से बना है, रेडाइड वर्ब है, for the cabinet approval as early as August में, जिसे तैयार किया गया था कैबिनेट अप्रूवल के लिए अगस्त में के पहले। टाइट लिप्ड, इन पंक्तियों में ये इंपॉर्टेंट शब्द टाइट लिप्ड एडजेक्टिव, बात करने के लिए अनिच्छुक, चुप रहने वाला, चुप्पा, चुप्पी साध रखी है, इसको बोलते हैं टाइट लिप्ड। रेडाइट तैयार किया गया था for the cabinet approval as early as August. तो रेड, तो सब दोनों का अर्थ समझ गए। अगली पंक्तियों में चलते हैं। अगली पंक्तियां हैं so far the precise contour of the bill are not in public domain and no public consultation have been held. तो यहाँ पर प्रिसाइज कंटूर्स का होगा सटीक रूपरेखा। प्रिसाइज एडजेक्टिव है, क्लियर एंड एक्यूरेट, स्पष्ट और सही, एग्जैक्ट पर्टिकुलर, पूर्णतया ठीक, त्रुटिहीन, विशिष्ट, इसका अर्थ होता, अर्थ होता है एक प्रिसाइज का। एडजेक्टिव याद रखिएगा, प्रोजेक्ट, प्रिसाइज और कंटूर। कंटूर का अर्थ होता है the shape of the outer surface of something, किसी वस्तु की बाह्य आकृति, रूपरेखा, कंटूर बोलते हैं। दूसरे अर्थ में इसको बोलते हैं a line on a map joining places of equal height, मानचित्र पर समान ऊंचाई के स्थानों को मिलाने वाली रेखा कंटूर, परिरेखा बोलते हैं। तो किसी वस्तु की बाह्य आकृति और रूपरेखा कंटूर, और यदि दोनों को मिलाकर पढ़, पढ़ा जाए इस सेंटेंस के संदर्भ में, तो प्रिसाइज कंटूर, सटीक रूपरेखा of the bill are not in public domain, जो बिल की सटीक रूपरेखा है वो पब्लिक डोमेन में नहीं है, इसका अर्थ ये निकलता है। आगे की पंक्तियां देखते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट इसमें भी हैं। Such a bizarre submission should be and was rejected by many, however some toed the line of the government and agreed to the double lane paved shoulder road width. इन पंक्तियों में कौन-कौन सा इम्पोर्टेंट है, तो रेड लाइन से विचित्र है इसमें, बिजो, बिजो एडजेक्टिव है और विचित्र इसका अर्थ होता है वेरी स्ट्रेंज और अनयूजुअल, अत्यधिक अनोखा, असामान्य। Submission should be and was rejected by many, बहुत लोगों ने इसको रिजेक्ट कर दिया, और शुड बी रिजेक्टेड मैंने रिजेक्ट किया जाना चाहिए, इस तरह का जो विचित्र सबमिशन है, प्रस्तुति है। However some toed the line, toed the line होता है वह करने के लिए वह करने के लिए जो आपसे किसी के लिए परेशानी पैदा किए बिना करने की अपेक्षा की जाती है, लीक पर चलना। टोएड द लाइन का अर्थ हुआ कि लीक पर चलना, जो गवर्नमेंट से कह रही थी। However some toed the line of government, कुछ लोग गवर्नमेंट के साथ हो गए। And agreed to the both the double lane paved shoulder. यहाँ पर एक और शब्द आया है paved shoulder road with white. क्या होता है इसका अर्थ, इसको समझ लेते हैं। पेव्ड शोल्डर ये होता है राजमार्ग का वह भाग जो राजमार्ग के नियमित रूप से यात्रा करने वाले भाग के निकट होता है और राजमार्ग के समान स्तर पर होता है, यानी कि उसके साथ साथ होता है। कम से कम चार फीट की अतिरिक्त फुटपाथ चौड़ाई जिसे साइकिल को अधिक सुरक्षित रूप से समायोजित करने के लिए मौजूदा सड़क मार्ग में जोड़ा गया है। साइकिल का पैदल चलने का जो होता है, चलने के लिए मौजूदा राजमार्ग में एक बना दिया जाता है फुटपाथ, उसको बोलते हैं पेव्ड शोल्डर। तो जहाँ भी ये शब्द आए तो याद रखिएगा पेव्ड शोल्डर का अर्थ क्या होता है। चौड़ा करने के लिए उसके साथ साथ एक फुटपाथ बना दिया जाए तो उसको पेव्ड शोल्डर बोलते हैं। तो इन पंक्तियों में आए सभी शब्द आप लोगों ने सीख लिए। बिजॉर एडजेक्टिव है, वेरी स्ट्रेंज और अनयूजुअल, अत्याधिक अनोखा, विचित्र, असामान्य होता है। टोइड द लाइन वह करने के लिए जो आपसे किसी के लिए परेशानी पैदा किए बिना करने की अपेक्षा की जाती है, लीक पर चलना। तो टोइड द लाइन भी आप लोग क्लियर हो गया। पेव्ड शोल्डर का मैंने बता दिया और आगे की पंक्तियाँ पढ़ते हैं फिर हमारे पास जो है। It was revealed that the project proponents, इसमें आया है प्रोपोनेंट प्रस्तावक, intend to install. It was revealed that, ये पता चला था, that the project proponents प्रस्तावक, इंटेंट टू इरादा रखते हैं, to install toll booth along the Char Dham roads and that is feasible. Feasible का क्या अर्थ होता है? एडजेक्टिव है फिजिबल, जिससे किया जा सके, व्यवहार साध्य, उसको बोलते हैं फिजिबल। और ये तभी साध्य है, व्यवहार्य है, तभी संभव है। इसका मतलब है sentence Char Dham roads and that is only with the double lane paved shoulder road with. तो डबल शोल्डर पेव्ड रोड के चौड़ाई के साथ ही ये संभव है। जो टोल बूथ जो इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, जो इंस्टॉल करना चाहते हैं, वो डबल लेन रोड के साथ ही संभव है, चौड़ाई के रोड के साथ ही संभव है। और फिजिबल का समझ गए तो वो थोड़ा सा समझ लेते हैं इसको अच्छे से। प्रोपोनेंट, प्रोपोनेंट विशिष्ट विचार या सार्वजनिक समर्थक या विशेष काम के लिए लोगों को मनाने वाला। प्रतिपादक, इसका सिमिलर होता है एडवोकेट।
तो समझिए अभी अगला पंक्ति हम पढ़ लेते हैं, एक और इम्पोर्टेंट शब्द है इसमें। It is often argued that landslides are natural consequence. Consequence होता है परिणाम, प्राकृतिक भूस्खलन। Construction of roads can be mitigated. एक शब्द आया मिटिगेटेड, किसी बात की गंभीरता, पीड़ा, अरोचकता आदि को कम कर देना मिटिगेट होता है। तो मिटिगेट का अर्थ आप लोग समझ गए, किसी बात की गंभीरता, पीड़ा, अरोचकता आदि को कम कर देना, मिटिगेट, मिटिगेट द प्रॉब्लम इत्यादि। इसका बहुत से अर्थ में, बहुत से प्रयोजनों में इसका अर्थ हो, अर्थ में और संदर्भ में इसका प्रयोग होता है मिटिगेट का। तो मिटिगेट आप लोग समझ गए। तो आगे बढ़ते हैं। Prevention and regulation of activities seem to be the only effective way of mitigation in this fragile mountains. Fragile एक शब्द आया है यहाँ पर, सहज क्षतिग्रस्त होने वाला, टूट जाने वाला, भंगुर। फ्रेजाइल का अर्थ होता है, एडजेक्टिव है ये, सहज क्षतिग्रस्त होने वाला, टूट जाने वाला, भंगुर, फ्रेजाइल मटेरियल। आप लोग सुना होगा ना भंगुर। जब हम लोग एयरपोर्ट पर जाते हैं और यात्रा करते हैं तो एक लगेज पर एक वो लगा देते हैं, यदि कोई ऐसा सामान ले रखे हो जो जल्दी टूट जाता हो, कोई कांच वगैरह का सामान होता है तो स्टिकर लगाते हैं, ये फ्रेजाइल आइटम है इसमें, तो वही भंगुर जल्दी टूटने वाला, तो फ्रेजाइल हो गया। सहज क्षतिग्रस्त हो या टूट जाने वाला भंगुर को बोलते हैं फ्रेजाइल अंग्रेजी में। आगे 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 पढ़ते हैं। The study aids to evidence of the inherent stability, instability, inherent माने अंतर्निहित और इंस्टेबिलिटी अस्थिरता of the Himalayan region among the youngest mountain range in the world, due to which the underlying अंतर्निहित tectonic plates that support it are not stable but are jittery, झटकेदार। जेटरी क्या होगा, झटकेदार यहाँ पर, and frequently trigger earthquake and land, झटकेदार है और हमेशा अर्थक्वेक को ट्रिगर करती है। तो इन पंक्तियों में आए शब्दों को सीख लिया हमने, अभी आगे पढ़ते हैं। Mrs Tai has assuaged its concern about delays in US regulatory inspection of pharma units. Assuage verb है, past tense assuage, past participle assuage होता है। To make an unpleasant feeling less strong, यानी कि प्रतिकूल भावना आदि की तीक्ष्ण, प्रतिकूल भावना आदि की तीक्ष्णता को कम करना। Assuage past tense assuaged, past participle assuage होता है इसका। तो अस्वेज का हमने अर्थ समझ लिया।
अगला हमारे पास, हमारे सामने पंक्तियाँ हैं। This should serve as a wake up call for the government about its trade posture and spur a more open approach towards a market that will remain the most critical irrespective of the trade deals it is seeking with other nations. Wake up calls एक ऐसी चीज़ जो लोगों को असंतोषजनक स्थिति के प्रति सचेत करती है, वेकअप कॉल का अर्थ हुआ, और उन्हें इसका समाधान करने के लिए प्रेरित करती है। पोस्चर नाउन है। The way that a person sit, stand, walk etc, किसी व्यक्ति की बैठने, खड़ा होने, चलने आदि की मुद्रा, किसी चीज़ की मुद्रा पोस्चर हो गया। वेकअप कॉल ऐसी चीज़ जो लोगों को असंतोषजनक असंतोषजनक स्थिति के प्रति सचेत करती है और उन्हें इसका समाधान करने के लिए प्रेरित करती है, तो ये वेकअप कॉल हो गया। आगे जो शब्द इसमें आया स्पर नाउन है, इसका अर्थ होता है कि प्रेरक वस्तु जो किसी कार्य को शीघ्रता से करने या होने के प्रेरित करे, स्पर कहते हैं। अधिक मेहनत या तेजी से काम करने के लिए किसी को किसी को प्रेरित या बाध्य करना स्पर। तो उन पंक्तियों में आए सभी शब्दों को सीख लिया हमने। अभी आगे की पंक्तियाँ पढ़ते हैं। इंडिया मस्ट सीज एक है, इनिशिएटिव पहल, किसी वस्तु को एकाएक कसकर पकड़ना, छीन लेना, झपट लेना, ये सीज होता है। वही इसका विस्तार से अर्थ समझेंगे नीचे। सीमेंट इट्स प्लेस, जगह पक्की करना होता है। सीमेंट इट्स प्लेस मतलब कि जगह पक्की कर लेना। In the new supply chain being envisaged, envisage भविष्य में संभावित स्थिति के विषय में सोचना, कल्पना करना होता है। इनविसेज का अर्थ। For starters it must proactively, proactively adverb है, अग्र सक्रियता के साथ। Stir away from the protectionism, संरक्षणवाद। एड्रिफ्ट एक नया शब्द आया है, सभी को नीचे पढ़ते हैं ये। सीज मतलब कि किसी वस्तु को एकाएक और कसकर पकड़ लेना, छीन लेना, झपट लेना, किसी को कब्जे में कर लेना या हथिया लेना। या to take advantage of something that is available, जो उपलब्ध है उसका लाभ उठाने के लिए। Seize by having a contract, एक सेंटेंस का और उदाहरण लिया और क्लियर होने के लिए। सीज का यहाँ पर किस संदर्भ में प्रयोग हुआ है। By having a contract already prepared, हमने जो कॉन्ट्रैक्ट था वो ऑलरेडी प्रिपेयर्ड करा लिया था। You may be able to seize this initiative in negotiation.
जो उपलब्ध है, हमने कॉन्ट्रैक्ट को पहले ही प्रिपेयर करा लिया था, अतः उसका लाभ आप इस नेगोशिएशन में उठा सकते हैं, उठा सकते हैं। लाभ उठाना, जो उपलब्ध है उसका लाभ उठाना। To take the advantage of something that is available. तो प्रेजेंट कंटेक्स्ट में सीज के यूज़ के बारे में आप समझ गए। सीमेंट इट्स प्लेस, देखिए सीमेंट इट्स प्लेस होता है to make something such as an agreement और फ्रेंडशिप स्ट्रॉन्ग, किसी समझौते या दोस्ती जैसी किसी चीज़ को मजबूत करने के लिए cement its place. The university, एक सेंटेंस का उदाहरण लेकर अच्छी तरह समझने का प्रयास किया गया है यहाँ पे। The university's exchange scheme has cemented its link with many other academic institutions, यानी कि सीमेंटेड इट्स लिंक जो कि अन्यों के साथ में अपने संबंध को मजबूत करने के लिए मैनी अदर एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस, दोस्ती जैसी किसी चीज़ को मजबूत करने के लिए सीमेंट इट्स प्लेस यूज होता है। सीमेंट तो आप जानते हैं, सीमेंट सीमेंट होता है जो गृह निर्माण वगैरह में जो प्रयोग होता है, तो इसका जो वास्तविक अर्थ होता है सीमेंट होता है। बाकी सीमेंट इट्स प्लेस इस तरह के यूज में इसका अर्थ यहाँ पर इस प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में इसका अर्थ यही निकलता है। प्रोटेक्शनिज्म एक शब्द आया है, इसमें प्रोटेक्शनिज्म आया था। The principle और practice of protecting a country own industry by taxing foreign goods, किसी माल पर कर लगाकर अपने देश के उद्योगों को संरक्षण प्रदान करने का सिद्धांत है व्यवहार, संरक्षणवाद की नीति। टेक्निकल है, तकनीकी शब्द है, नाउन है। संरक्षणवाद की नीति इसको बोलते हैं प्रोटेक्शनिज्म, यानी कि विदेशी माल पर कर लगाकर अपने देश के उद्योगों को संरक्षण प्रदान करने का सिद्धांत या व्यवहार, संरक्षणवाद की नीति। अब एक आया था इसमें एड्रिफ्ट, एड्रिफ्ट भी समझ लेते हैं। अब देखिए एड्रिफ्ट का क्या अर्थ होता है। If a boat is adrift, यदि ये बोट के संबंध में ये संदर्भ में ये प्रयोग होता है तो it is moving on the water, यानी कि वो पानी पर चल रही है, मूव कर रही है बोट, लेकिन it is not controlled by anyone, किसी के द्वारा वह नियंत्रित नहीं किया जा रहा है। बिकॉज ऑफ प्रॉब्लम, किसी कारण की समस्या के कारण वह नियंत्रण नहीं किया जा रहा है। एड्रिफ्ट बोट के संबंध में यदि यूज हुआ तो, यदि ये पर्सन के संबंध में यूज किया जाता है, person is adrift, they don't have, तो इसका मतलब ये निकलता है कि they don't have a clear purpose, उनके पास कोई निश्चित, कोई क्लियर, कोई स्पष्ट उद्देश्य नहीं है अपने जीवन में, और no, or know what they want to do, और वह जीवन में क्या करना चाहते हैं कोई स्पष्टता नहीं है, कोई स्पष्ट उद्देश्य नहीं है, तो उसको बोलते हैं एड्रिफ्ट। पर्सन के यूज में यूज हुआ तो एड्रिफ्ट का अर्थ निकलता है। इफ प्लान्स गो एड्रिफ्ट, यदि कोई प्लान के संबंध में यदि इसका यूज किया गया एड्रिफ्ट का, तो मतलब हुआ कि they fail or don't produce the correct result, सही परिणाम, या तो वो प्लान फेल हो गया या वो सही परिणाम प्रोड्यूस नहीं कर पाया।
नहीं दे पाया, तो एड्रिफ्ट। तो दो तीन संदर्भ में इसका यूज आपने समझ लिया और अर्थ समझ लिया। एक सेंटेंस दो लिए थे उदाहरण के लिए, समझने के लिए और बेहतर रूप से। You have gone adrift in our strategic thinking, असफल रहे। Something seems to have gone adrift in our calculation. Produce correct result हुआ इसका अर्थ यहाँ पे। तो आज के सेशन में इतना ही था और इसी तरह हमारे साथ बने रहिए और रोज़ शब्दों को सीखते रहिए और अपने vocabulary को मजबूत करते रहिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बने रहने के लिए। Thank you very much.